Hello everyone, welcome back to our YouTube channel friends. आज इस वीडियो में हम करेंगे अपना next part number two. So guys, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हमने अभी तक राजौरी और अपनी डिस्ट्रिक्ट जो थी पुंछ, रामबन, इन तीनों डिस्ट्रिक्ट के बारे में हमने बात कर ली हुई है। सो गाइस, मैंने ऐसा सोचा, मैंने ऐसा डिसीजन लिया क्योंकि ये देखो जो डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज़ जो चल रही है थ्योरेटिकल पार्ट्स, अगर मैं थ्योरेटिकल पोर्शन की बात करूँ, ये गाइस बच्चों के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं ट्वेंटी से, ठीक है, ट्वेंटी टू तक ये एग्ज़ाम चलेगा आपका जूनियर असिस्टेंट का। तो बच्चों के सिलेबस में ये टॉपिक तो है ही है, ये आपको भी पता है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं जो हमारी एक सीरीज़ थी M C Qs, फिर टॉप फिफ्टी एम सी क्यूज़, अभी तक वो दस हज़ार बच्चों ने वो वीडियो देख ली है क्योंकि बच्चों को काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे इसलिए वीडियो अच्छी लगती है, ठीक है। अब जो वेटलैंड्स के ऊपर थी बच्चे अभी भी देख रहे हैं, जिन्होंने नहीं देखी है वो देख लो, क्योंकि आपके सिलेबस में, आप अगर मेरे सामने एक सिलेबस पड़ा है, जब मैं सिलेबस को देखता हूँ तो मुझे एक टॉपिक यहाँ पे देखने को मिलता है कि ज्योग्राफी। ज्योग्राफी यानी कि उसमें लिखा हुआ है कि वेदर पढ़ना है आपको, क्लाइमेट पढ़ना है, क्रॉप्स पढ़नी है, रिवर्स पढ़नी है, लेक्स, फ्लोरा फॉना और एक्स्ट्रा। जो ये एक्स्ट्रा है ना, इसके अंदर बड़ा कुछ छिपा होता है। एक्स्ट्रा के अंदर क्या छिपा होता है, देखिए इसमें वेटलैंड्स के रिलेटेड चीज़ें पूछी जाएंगी आपको, कंजर्वेशन के रिलेटेड पूछी जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। ये फ्लोरा फना के अंदर ज़रूरी नहीं है इनके अंदर आ जाए, ठीक है, ये ज्योग्राफी के अंदर चीज़ें आती हैं। तो जो आपका फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का सिलेबस है उसमें ज्योग्राफी पूरी है जे एंड के की, इकॉनमी पूरी पढ़नी है, हिस्ट्री आपको पूरी डिटेल में पढ़नी है, ठीक है। जब आपका पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम था उसमें क्या था कि इसमें आप लोग देखो यहाँ पे ये नहीं लिखा है, सीधा लिखा हुआ है कि हिस्ट्री, हिस्ट्री मतलब जे एंड के यू टी पूरी हिस्ट्री पढ़नी। उस टाइम क्या था कि history of J and K and important their places, और कुछ प्लेसेस की इंपॉर्टेंस पढ़नी थी, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना था, तो चीज़ें वहीं से आई। इस बार क्या होता है कि आप देख सकते हो कि डिस्ट्रिक्ट वाइज चीज़ें पूछी जा रही हैं हिस्ट्री के रिलेटेड। अगर मैं बात करूँ तो इकॉनमी हमने करवा दी है, ज्योग्राफी के भी काफ़ी सारे टॉपिक्स हमारे हो चुके हैं, और कल्चर हमने करवा दिया, इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस भी हमारे एमसीक्यूज काफ़ी सारे अपलोडेड हैं, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट वाइज पढ़ रहे हैं तो उसमें तो हमारा ये चीज़ें कवरअप हो ही जाती हैं। जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन मतलब जे एंड के यूटी के रिलेटेड हमारा कोई इशू नहीं है, वो हमने सारा कुछ पढ़ा दिया बच्चों को, ठीक है। तो देखते हैं फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम है जो तीस जनवरी को है, तो देखते हैं क्या रिस्पॉन्स रहता है बच्चों का और एग्ज़ाम में क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, क्योंकि एक सिंगल एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम किसी भी मोड पे हो सकता है, कैसा भी हो सकता है, डिफ़िकल्ट हो सकता है, मॉडरेट हो सकता है। तो रहेगा तो एग्ज़ाम मॉडरेट ही, ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी नहीं होगा, क्योंकि कुछ सेक्शन इतनी ईजी होंगी आप खुद अंदाज़ा भी नहीं लगा पाओगे। इंग्लिश तो मोस्ट ईजी होगी, इतनी बात याद रख लेना, क्योंकि कुछ सेक्शन डिफ़िकल्ट भी होंगी, ठीक है। तो आज इस वीडियो का हमारा ये मोटिव क्या है कि हम रियासी डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं और राजौरी डिस्ट्रिक्ट में। सर क्या थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ेंगे? नहीं, एमसीक्यू सीरीज़ है ये आपकी, इसमें आज हम बात करेंगे थर्टी एमसीक्यूज़ के बारे में, ठीक है। थर्टी एमसीक्यूज़ हैं जो आपके इन दोनों डिस्ट्रिक्ट के लिए गए हैं। ये पार्ट टू है, पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा Playlist का, उस पर क्लिक करो, आपको रामबन और पुंछ के जो MCQs है वो मिल जाएंगे पार्ट वन में। तो गाइस मैं आपको बताऊंगा कि मैं सिर्फ टेन पार्ट में ये सीरीज़ कंप्लीट करने जा रहा हूँ और लगभग लगभग मैं आपको बता दूँ ढाई सौ प्लस MCQs आपको मिलने जा जाने वाले हैं। हो सकता है कि आपको तीन सौ से ज़्यादा भी MCQs मिल सकते हैं, पर बिफोर ट्वेंटी जनवरी से पहले पहले ये काम सारा हमें करना है। बाकी जो थियोरेटिकली पोर्शन चल रहा है उसका फ़ायदा जिनका एग्ज़ाम लेट है वो ले सकते हैं, ठीक है। पर ये जो थ्योरी है इसमें सिर्फ MCQs है, इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आपने देखा ही होगा कि हमारे जो MCQ सेशन का जो डेमो रहता है वो किस तरह से रहता है। अभी तक हमारा ढाई सौ MCQs की जो सीरीज़ आई थी जिसमें मैंने आपको पचास MCQs थे जो फ्लोरा फना पे थे और दो सौ जो MCQs थे जनरल नॉलेज के रिलेटेड थे, यानी कि J&K के हिस्ट्री भी हो सकती है, ज्योग्राफी हो सकती है, इकॉनमी, कोई भी टॉपिक उसमें इंक्लूडेड था। पर ये जो अभी चल रहा है ये एक पर्टिकुलर टॉपिक है जो कि आपका हिस्ट्री ऑफ J&K बताता है, ठीक है। इस तरह की हिस्ट्री आपको पढ़ाई तो बहुत सारे चैनल ने हैं, बट आपको MCQs आपको ऐसे कहीं नहीं मिलेंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। चलिए फिर चलते हैं अपने तीस MCQs पे। और बच्चे PDF मांगते हैं इसकी, तो मैं आपको बता दूं इसकी PDF अभी अगर हम प्रोवाइड कर देंगे तो बाद में हम आपको पूरा इसको कैसे तीन सौ MCQs कैसे प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको प्रैक्टिस ही करनी है आप चैनल पे वीडियो को ओपन करो, उसको बार बार देखो, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर मैं आधी वीडियो सेव करूंगा पहले फिर उसको आपको प्रोवाइड करूंगा, इससे क्या होगा कि अलग अलग दिन, मतलब कि जैसे आज तीस की करी, कल मैं साठ की, तो आपके पास भी एक रिपीट कंपटीशन हो जाएगा इनका, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आज सिक्सटी तक MCQs होंगे हमारे, ठीक है, और कल या परसों तक मैं आपको दूसरी वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। और जो थियोरेटिकल आने वाला जो हमारा पार्ट होगा वो आपका रियासी डिस्ट्रिक्ट का होगा, ठीक है। जो स्टॉक असिस्टेंट के बच्चे हैं वेटनरी, वो इसकी तैयारी ज़रूर करें। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है कि गाइस अगर आप हमारे लेक्चर, आप अब हमारे लेक्चर फेसबुक पर भी देख सकते हो, ठीक है। फेसबुक पर हमारा पेज है एक jk practice का, उसको ज़रूर लाइक और फॉलो करो गाइस, क्योंकि आपकी सपोर्ट के कारण हम आगे तक जा सकते हैं अगर आप उसको लाइक करते हो। अभी तक मैं आपको बता दूं कि उसमें 150 फॉलोवर हो चुके हैं हमारे with in ten to fifteen days, इतने दिन के बीच में हमारे इतने फॉलोवर हो चुके हैं। तो आप इसको जल्दी से लाइक करो जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है, क्योंकि इस पर भी हमारी वीडियोस आती रहती हैं। सो गाइस ये MCQs आप सभी को पता है, इसमें सिर्फ आंसर मार्क करना रह गए हैं, बाकी आपको पता ही हो, हो चुके हैं। तो हाँ, यहाँ पे है, इस क्वेश्चन को किस तरह से करना है ये मैं आपको बता देता हूँ पहले ही। इन क्वेश्चन को आप एज ए प्रैक्टिस करो, ठीक है। सभी बच्चे मुझे इसका आंसर लाइव चैट में, जो लाइव चैट चल रही है उसमें इसका आंसर मार्क करो। लास्ट में विद होनेस्ट, होनेस्टी के साथ आपने मुझे अपना थर्टी आउट ऑफ कितना स्कोर हुआ, मैं आपको बता दूं जो मैंने पहले कंडक्ट किया था एक ममता शर्मा की ममता सिंह आई थिंक, हाँ उन्होंने 28 मार्क्स स्कोर किया था इसमें, ठीक है। उन्होंने बोला दो क्वेश्चन गलत हैं, फिर भी अगर मैं बात करूँ तो 27.50 मार्क्स उनके इसमें से बने, ठीक है। जो टेस्ट हमने 30 मार्क्स का लिया था, कुछ बच्चों ने 23 भी लिए हैं, 25 भी लिए हैं, 26 भी लिए हैं, 23, 22, बस ऐसा ही सर्कल चल रहा है। ये वो 22, 23 वाले वो हैं जिन्होंने हमारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं थ्योरेटिकल पोर्शन के, ठीक है। तो चलिए, अगर आपकी इतनी प्रैक्टिस है तो सभी बच्चे इसका आंसर करिए। देखिए इस पर अभी हमारा लेक्चर नहीं आया थ्योरेटिकल पोर्शन का, ठीक है। बोल रहा है कि when did Reasi became a district in Jammu and Kashmir. Reasi थी जो डिस्ट्रिक्ट कब बनी थी जम्मू कश्मीर में, जल्दी से इसका आंसर मार्क करो। 2005 में बनी, 7 में बनी, 9 में बनी या फिर 10 में बनी, ठीक है। जो भी बच्चे इसका आंसर बी मार्क मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही है। 2007 में रियासी जो थी एक डिस्ट्रिक्ट के रूप में देखने को मिली। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है कि जो सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है लोकेटेड है कि रियासी डिस्ट्रिक्ट में और किस रिवर पर है? झीलम पर है, चेनाब, रावी या उज? उज पर नहीं है सर, रावी पर भी नहीं है। बताइए ज़रा इन दोनों में से कौन सी रिवर पर है। Again option is the B, जो भी बच्चे option B Chenab river mark कर रहे हैं बिल्कुल सही है। सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट आपका कहाँ से है? ये आपका रियासी डिस्ट्रिक्ट में है और चेनाब रिवर पर है, ठीक है। वो आपसे पूछा जा रहा है कि फाउंडर कौन है रियासी डिस्ट्रिक्ट के, रियासी डिस्ट्रिक्ट के फाउंडर कौन है। इसमें से ऐसे क्वेश्चन भी हैं जो एग्जाम में ऑलरेडी पूछे भी गए हैं। भीम सिन्हा हैं, भीमदेव हैं, भीमबर सिंह हैं या फिर गुलाब सिंह है। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है, फाउंडर कौन थे रियासी के? तो again option is B, Bhimdev, ठीक है। आफ्टर दैट नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि जो रियासी डिस्ट्रिक्ट है name derived from which of the following option. देखिए जो रियासी डिस्ट्रिक्ट का जो नाम है वो डिराइव्ड हुआ है इन ऑप्शन में से किसी इसमें से, क्या वो रासो से लिया, रास बिहारी से लिया गया, रसियाल से या फिर रामसू से लिया गया। रामसू जो प्लेस है ये आपका रामबन में, याद रखना, ठीक है, रामबन में है। और रियासी जो डिस्ट्रिक्ट है इसका नाम जो डिराइव्ड हुआ है वो गाइस हुआ है आपका, जल्दी से मार करिए, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया, अब भी अगर मैं बात करूँ 2021 के एग्जाम में ही ये बड़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है और असिस्टेंट कंपाइलर में भी पूछा गया। Rasyal is the right option, okay, Rasyal से इसका नाम दिया गया। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ओल्डेस्ट नेम क्या है रियासी का, वो भी आपका सियाल है। और बोल रहा है कि रियासी डिस्ट्रिक्ट की इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई, मेरे कहने का मतलब है रियासी डिस्ट्रिक्ट तो अब है, जो रियासी अगर प्लेसेस की बात करूँ, रियासी स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी इसकी, नाइन्थ सेंचुरी में, सिक्स्थ में, एट्थ में या फिर फिफ्थ सेंचुरी में, ठीक है। अब डिस्ट्रिक्ट को भूल जाओ, डिस्ट्रिक्ट मैंने करंट का मतलब कि अभी करंट में डिस्ट्रिक्ट है तो इसलिए मैंने इसको डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे दिया। पूछा जाएगा रियासी टाउन या फिर रियासी नाम है जो इस्टेब्लिश कब हुआ था, जगह कब इस्टेब्लिश की गई गई, तो जो भी बच्चे ऑप्शन सी मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही, एटीन एट्थ सेंचुरी में।
ओके, सेशन कैसा लग रहा है लाइक करो सबसे पहले। बच्चे लाइक नहीं करते हैं, बिना लाइक किए चले जाते हैं। Who was the commander of Raja Gulab Singh? Gulab Singh के कमांडर कौन थे? हरि सिंह थे, जनरल जोरावर सिंह था, रणवीर सिंह थे, रंजीत सिंह थे। कौन था इनमें से कमांडर राजा गुलाब सिंह के? जल्दी से बताएं इसका आंसर जल्दी। सो गाइस जो राजा गुलाब सिंह थे इनके जो कमांडर थे वो थे आपके जनरल जोरावर सिंह। जो भी आप बच्चे ऑप्शन बी मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही। 1822 में आई थिंक, हाँ 1822 में इन्होंने रियासी में गए थे जनरल जोरावर सिंह। आप जाओगे रियासी में वहाँ पे आपको इनका स्टैचू भी मिलेगा, ठीक है। अब बोलता है कि वैष्णो देवी हिल्स है, सॉरी टेम्पल है जो लोकेटेड है which of the following hills, Nanda hills पे, शिवालिक या त्रिकुटा या फिर नन। ये तो सभी को आता होगा। अगर मैं बात करूँ कि बिफोर अगर टू थाउजेंड ट्वेंटी अराउंड ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी, ट्वेंटी वन में भी क्वेश्चन आया ही था क्लास फोर्थ में। बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया रिपीटली, पर अब नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये क्वेश्चन आम हो चुका है। सो गाइज मैं आपको बता दूं अभी जो रिसेंटली, अ, बात करूँ हैप्पी न्यू ईयर वाले दिन फर्स्ट जनवरी को ही एक हादसा सुनने को मिला हमारा। तो ये था, था तो थर्टी फर्स्ट को ही, थर्टी सॉरी फर्स्ट जनवरी को ही हुआ, रात के दो या सवा दो बजे। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर ऐसा क्या हो गया। देखिए प्रिकॉशंस नहीं लिए गए और वहाँ पे जो सिक्योरिटी टाइट ना होने के कारण, ठीक है, ध्यान ना दिया गया, तो जिसमें मतलब कि अराउंड जो पिलग्रिम्स थे वो जो उनकी यात्रा थी वो अराउंड 3.5 लाख के अराउंड वहाँ पे जमा हो गई थी। उसके कारण वहाँ पे भगदड़ मच गई, जिसके कारण वहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो, जो थे इंजर्ड हो गए और नियर अबाउट 12 लोग थे जो जिनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ा, ठीक है। ये बहुत ही बड़ा इंसिडेंस हुआ है वहाँ पे वैष्णो देवी में। ये त्रिकुटा हिल्स पे है, ठीक है, जो ऑप्शन सी मार्क करें बिल्कुल सही। बोला जा रहा है कि who built Bhimgarh fort Reasi district of Jammu and Kashmir union territory. Bhimgarh जो फोर्ट है ये आपका है कहाँ पे है सर? ये आपका है रियासी डिस्ट्रिक्ट में, ये आपने बताया है सर। रियासी नाम रसियाल से आया है और रियासी थी डिस्ट्रिक्ट कब बनी? 2007 में। और ये इस्टेब्लिशमेंट इसकी बात करूँ एट्थ सेंचुरी में हुई थी। बस ये मेन मेन चीज़ें। और रियासी में आपकी, अ, सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है, ठीक है, और, और भी बहुत सारी रिवर्स हैं वहाँ पे, आंजा बान गंगा वगैरह वगैरह, ये छोटी मोटी ऐसे रिवर्स हैं। तो बताइए ज़रा किसने बनाया था ये? ये बनाया था आपके जनरल जोरावर सिंह ने, not Bhimdev, not Hariraj, not Gulab Singh. Okay, right option is C. Guys session अच्छा लग रहा है तो लाइक करो। अब बोल रहा है कि भीमगढ़ फोर्ट है जो लोकेटेड इन रियासी डिस्ट्रिक्ट, बिल्कुल रियासी डिस्ट्रिक्ट में located Jammu Kashmir, on the bank of which of the flowing river. कौन से बैंक के रिवर पे ये लोकेटेड है? क्या ये चिनाब है, बारदरी है, अंजी है या फिर पाई है?
जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या हो सकता है। जो भीमगढ़ फोर्ट है ये आपका लोकेटेड है, जो भी बच्चे ऑप्शन सी मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही, अंजी रिवर के नियर, ठीक है। जो रियासी का है वो यहाँ पे कमेंट करें जल्दी से। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि रियासी जो डिस्ट्रिक्ट थी इसको ईस्ट वाइल, देखिए रियासी डिस्ट्रिक्ट कब बनी, 2007 में। इसको ईस्ट वाइल कार्ब आउट किया गया which of the following district of Jammu and Kashmir, किस डिस्ट्रिक्ट से इसको कार्व आउट किया गया, यानी कि किस डिस्ट्रिक्ट का एक ऐसा हिस्सा था जिसको उसमें से अलग कर दिया गया 2007 में। तो यह क्या जम्मू का था, अनंतनाग था, था शोपियान था या फिर उधमपुर का था। तो ये था आपका उधमपुर का, ठीक है। जो बच्चे ऑप्शन डी मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही, उधमपुर। अच्छा मुझे ये बताएं उधमपुर से हमारे साथ कितने बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से। उसके बाद आता है historical name of Rajouri district. देखिए हिस्टोरिकल नेम पूछ रहा है आपसे रजौरी डिस्ट्रिक्ट का क्या था, राजौर था, राजपुरी था, राजा नगरी था या फिर राजाबार था। सर ये नाम तो हिस्टोरिकल सभी थे, अगर एक मोस्ट अप्रोप्रिएट की बात की जाए तो बताइए ज़रा क्या आंसर है इसका। ऐसा क्वेश्चन तो सर Jkssb नहीं पूछेगी जैसा आपने पूछ लिया हमसे। तो वो नाम था इसका, जो भी बच्चे ऑप्शन बी मार्क कर रहे हैं Rajpuri is the correct option. Okay, hope so यहाँ तक आपके 11 क्वेश्चन ठीक हुए होंगे। अब हो रहे थे कि आ, हाँ रजौर Rajouri had been became the district in, Rajouri थी जो डिस्ट्रिक्ट बनी कब। देखिए रजौरी जो है ये पार्ट था किसका, पुंछ डिस्ट्रिक्ट का। किसका, पुंछ डिस्ट्रिक्ट का पार्ट था, ठीक है। पुंछ डिस्ट्रिक्ट से इसको आपको पता है जब पुंछ का कुछ हिस्सा जो आपका था पीओके के अंडर चला गया, ठीक है, और 1947 में फॉर्मेशन हुई आज़ाद की, आज़ाद कश्मीर की, और डिस्ट्रिक्ट बन गई। फिर उसको फर्दर डिवाइडेड कर दिया गया था पुंछ को दो डिस्ट्रिक्ट में, first Rajouri, second one is Poonch, ठीक है। ये दो डिस्ट्रिक्ट में इसको डिवाइड कर दिया गया। कब हुआ था ये बात, 1967 में। और दर्जा इसको फर्स्ट जनवरी 1968 में ये मतलब कि इफेक्ट में लाया गया। After that next question, land of kings, ये भी क्वेश्चन बड़ी बार एग्जाम में पूछा गया। Land of king is known as which of the following district of Jammu and Kashmir. Land of kings कौन सी डिस्ट्रिक्ट को बोला जाता है जम्मू एंड कश्मीर को? क्या रजौरी है, पुंछ है, किश्तवाड़ है या बारामूला? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। रजौरी, पुंछ, किश्तवाड़ या फिर बारामूला। तो right option is A option, Rajouri district.
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बोलता है कि in Mahabharata, in Mahabharata period of period Rajouri kingdom was known as. Mahabharata के टाइम पे जो अपना रजौरी था इसको किस नाम से जानते थे? पंच के नाम से जानते थे, पंचल देसांतिस गलत हो गया है, पंचल देसा के नाम से जानते थे या फिर नंद के नाम से जानते थे? तो इसको जानते थे आपके राइट ऑप्शन जल्दी से मार्क करो guys, right option is C option, Panchal Desa के नाम से इसको जाना जाता था। ठीक है, अब बोलता है कि when did Hiuen Tsang visit in the town of Rajouri. Rajouri के टाउन में ह्यूंग त्सेंग कब विजिट किया था? मैं आपको बता दूं, जब ह्यूंग त्सेंग विजिट किया था इसने यहाँ को बोला था कि यहाँ के लोग हैं जो क्विक एंड हिस्ट्री हैं, क्विक एंड हेस्टी हैं। अब देखिए रियासी की ये क्वेश्चन ख़त्म हो चुके हैं। रियासी क्योंकि छोटा था, उसका हिस्ट्री है छोटी, ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो उसके क्वेश्चन सिर्फ दस ही निकले, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वही थे। ठीक है, इतना ज़्यादा आपसे डीप नहीं पूछा जाएगा। तो इसका आंसर जो बच्चे बी ऑप्शन मार्क करें बिल्कुल सही, सिक्स थर्टी टू ए डी में ये विजिट किया था। अब बोल रहा है कि हाँ, who wrote Rajouri as Rajbari. देखिए कोई आथर है इनमें से जिसने अपनी बुक में लिखा है राजबारी रजौरी को। कौन सा आथर है वो ज़रा? श्रीवार है, प्रजाभट है, अलबरूनी है या फिर कल्हाना आएगा, कल्पना नहीं आएगा यहाँ पे। ठीक है सर, कल्हाना ने तो राजपुरी लिखा था। ठीक है, और ये जो अपना, हाँ जो भी बच्चे ऑप्शन सी मार्क करें बिल्कुल सही, अलबरूनी, अलबरूनी ने इसको मार्क किया था राजबारी में। ठीक है, who wrote the first, who was the first ruler of Rajouri, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। राजा जनकी पाल थे, राजा अमना पाल थे, संग्राम पाल थे या पृथ्वी पाल थे? बताइए ज़रा इसका राइट ऑप्शन क्या है। फर्स्ट रूलर, देखिए गाइस हमारी एक वीडियो आई थी, दोपहर को आई थी शायद दिन को, जिसमें मैंने आपको ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन करवाए थे जनरल नॉलेज के। जो भी यहाँ पे मेरे एफ ए के कैंडिडेट्स हैं उस वीडियो को ज़रूर सर्च कर लो। आज के दिन पे चैनल पे क्लिक करोगे आप तो दिख ही जाएगा। तो इस वीडियो से जो दोपहर के टाइम पे आई थी तो उसको ज़रूर देख लो, क्योंकि उसमें फ्रीडम स्ट्रगल के रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। ठीक है, ज़रूर देख लेना उसको सभी बच्चे। तो right option is D, Prithvi Pal. According to Tarikh Razgan e Rajouri, एक बुक है, who killed राजा अमनापाल, अमनापाल को किसने किल किया था उस बुक के अकॉर्डिंग। देखिए राजा नूरुद्दीन, राजा रहीमुल्ला खान, अगर उल्ला खान। तो राइट ऑप्शन क्या है इसका, जल्दी से मार्क करें। तो राइट ऑप्शन जो इसका है वो है आपका यस ऑप्शन ए। ये माइग्रेट थे आपके पंजाब टू कश्मीर, इन्होंने किल किया था, रिवोल्ट अगेंस्ट किया था, तो अमनापाल को यहाँ पे किल कर दिया था, जो फर्स्ट मुस्लिम रूलर थे। Which town favourite hunt of Mughal rulers on their way of Kashmir. देखिए मुगल रूलर्स थे जो जब कश्मीर की तरफ जाते थे उनका हंट स्टेशन कौन था आसानी में से? राजवारी था, रामपुर था, राजावार था या फिर नन था? बताइए जल्दी जल्दी से इसका आंसर मार्क कीजिए। सो इसका राइट ऑप्शन जो है वो आपका रामपुर है, ठीक है, रामपुर डिस्ट्रिक्ट। अब बोल रहा है कि when did Amritsar pact sign. Amritsar जो पैक्ट था वो कब किस डेट को साइन हुआ था? 1855 में हुआ, 46 में, 47 में या 99 में? जल्दी से बताएं इसका राइट ऑप्शन क्या है। सो गाइस जो अमृतसर पैक्ट था ना, ये साइन हुआ था ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर अंडर और गुलाब सिंह के अंडर, इन दोनों के बीच में हुआ था। तो बताइए साइन कब हुआ था? सो ये हुआ था आपका 1846 में। अब बोलता है कि who change the नाम ऑफ रजौर टू रजौरी, नाम किसने चेंज किया था रजौर से रजौरी का? अब मैं आपको ये कह नहीं सकता, ये इसलिए इम्पोर्टेंट है देखिए आप जो हिस्ट्री पढ़ रहे हो ना उसके अंदर ये चीज़ें सीखने को ज़रूरी है। महाराजा रंजीत सिंह थे, महाराजा गुलाब सिंह थे, पृथ्वीपाल थे, किसने ये चेंज किया था? यहाँ पे सरीवार था। तो जो भी इसका जो राइट ऑप्शन मैं आपको बता दूं बी ऑप्शन है। यहाँ तक हमारे 21 क्वेश्चन आज के हो चुके हैं, नाइन नाइन क्वेश्चन बचते हैं, उनको भी जल्दी से डिस्कशन में ला लेते हैं। Who appointed Mian Khatu as governor of Rajouri, ठीक है, किसने अपॉइंट किया था मियाँ खतू को गवर्नर ऑफ रजौरी का? महाराजा गुलाब सिंह ने किया था, रंजीत सिंह, रणवीर या फिर पृथ्वीपाल। सर मियाँ खतू ने कंस्ट्रक्शन की थी दानीदार फोर्ट की, ठीक है, दानीदार की फोर्ट की कंस्ट्रक्शन की थी। तो ये थे आपके अपॉइंट करने वाले आपके महाराजा। क्लियर। अब बोलता है कि गुरुद्वारा six Sikh Guru Govind Hari Govind Hari Govind Singh Sahib located in which district of Jammu and Kashmir. देखिए गुरुद्वारा जो सिख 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 गुरु का वो लोकेटेड है कौन सी, जिसको बोलते हैं छठी पचाई, गुरुद्वारा छठी पचाई जो है वो आपका रजौरी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को, मैंने करवाया भी था आपको। अब बोलता है कि which ancient temple is known as Pandu Kund, कौन से एंशिएंट टेम्पल को पांडु कुंड बोलते हैं जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी में? सीधी सी बात, सिंपल क्वेश्चन ऐसा है। मंगला माता टेम्पल है, पंचनारा टेम्पल है या फिर पीर भदेश्वर है? पीर भदेश्वर की स्टोरी मैंने आपको बताई थी लॉर्ड शिवा वाली, जिसने नहीं देखी है वो वीडियो देखो। तो इसका राइट ऑप्शन आपका बी है, पंजारा टेम्पल। उसके बाद बोलता है कि Tatta Pani famous water spring of sulphur located in which district of Jammu and Kashmir. Tatta Pani जो फेमस वाटर स्प्रिंग है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? क्या वो रजौरी में है, डोडा, किश्तवाड़ या फिर none all of the this? बताएं ज़रा सोच के इसका आंसर।
रजौरी, डोडा, किश्तवाड़ या फिर ऑल ऑफ द दिस. तत्तापानी पढ़ाया था मैंने, बिल्कुल सर पढ़ाया था। तो इसका right option is D, all of the this. Construction of Dandidar fort completed. देखिए कंस्ट्रक्शन थी जो दांदीदार फोर्ट की कब हुई थी, Jkssb के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, रिसेंटली पूछा गया 2021 में। 1856 में हुई थी, 21 में, 55 में या 1900 में। तो इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई थी 1855 में। किसकी? मियाँ खातून ने करवाई थी, गवर्नर थे, पॉइंट किसने किया था? गुलाब सिंह ने, ठीक है। When did Rajouri recapture, Rajouri को रिकैप्चर कब किया गया? आर्मी द्वारा, याद रखना कब किया गया था? आर्मी द्वारा। बताएं जल्दी से इसका आंसर। तो रजौरी को री रजौरी जब कैप्चर हुई थी वो हुई थी आपकी सेवन्थ नवंबर 1947 में, ठीक है। उसको रिकैप्चर कब किया गया था बताएं ज़रा डेट इसकी, 1948 में। तो ये की गई थी रिकैप्चर 12 अप्रैल को। और थर्टीन अप्रैल को आपका कौन सा डे होता है? रजौरी डे, ठीक है। Right option is D not B, okay. After that next question, which of the following place was used Mughals for stays. इनमें से कौन सा जो ऐसा प्लेसेस था जिनको मुगल्स यूज़ करते थे रेस्ट के लिए, स्टेज के लिए? चिंगूस फोर्ट था, थाना मंडी था, रामपुर था या फिर ऑल ऑफ द दिस थे? जल्दी से बताइए इसका आंसर। तो इसका जो राइट ऑप्शन वो आपका डी है, ठीक है, option D, all of the this, इन सभी को ये यूज़ करते थे। और उसके बाद बोलते हैं कि who laid the foundation of Jaral Muslim rule in Rajouri, किसके द्वारा जराल मुस्लिम रूल की जो था ये लाया गया कश्मीर रजौरी में? राजा रहीमुल्ला खान थे, नूरुद्दीन था, राजा अजमत उल्लाह अब्बास थे या फिर ऑल ऑफ द दिस था? बताइए ज़रा इसका आंसर जल्दी से। मैंने थ्योरी में सारा कुछ पढ़ाया है गाइस, इससे बाहर का क्वेश्चन नहीं आएगा। लास्ट में कुछ बातें करूँगा फाइनेंस कॉन्टेस्टेंट के लिए, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका, जो भी बच्चे बी ऑप्शन मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सही जा रहे हैं, option B is the correct option, ठीक है। तो होप सो आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। तो गाइस अब सभी बच्चों ने क्या करना है, होनेस्टली अपना जो स्कोर होगा, स्कोर जो होगा आउट ऑफ, आउट ऑफ 30 जितना भी उनका स्कोर बना है विद नेगेटिव मार्किंग के साथ, विद नेगेटिव मार्किंग के साथ आपने अपना स्कोर ज़रूर शेयर करना है, ठीक है। अब मैं बात करूंगा थोड़ी बहुत फाइनेंस अकाउंटेंट के बच्चों के लिए। देखिए जो फाइनेंस अकाउंटेंट के कैंडिडेट्स हैं वो अभी क्या करें, अभी इस इन दिनों में क्या करें। देखिए इन दिनों में वो अगर उन्होंने मॉक टेस्ट कहीं से लिए हैं, जैसे ओलीवोर्ड मॉक टेस्ट दे रहा है या किसी की यूट्यूब के ऐप से किसी लिए हैं, जो यानी कि कुछ जो चैनल्स हैं बड़े बड़े जिन्होंने ऐप रखे हैं उनसे अगर मॉक टेस्ट लिए हैं तो आप उनके मॉक टेस्ट को कर सकते हो। फिर क्या करो, जो भी आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं इसमें इसमें मुझे करने को नहीं मिल रहा, अब मैं क्या करूं, जहाँ फिर आपने सेक्शनल लिए हैं, पहले आप सेक्शनल, जैसे कि अगर मैं बात करूँ, अगर ओलीवोर्ड के सेक्शनल लेते हो, ठीक है, उसमें काफ़ी बेनिफिट्स हैं। सेक्शनल अगर आप इंग्लिश का दे रहे हो, चाहे फिर जीके का दे रहे हो, जीके का सेक्शनल दे रहे हो, तो आप जीके का सेक्शनल लेके आपको क्या लग रहा है कि मेरे यार दस मार्क्स आ रहे हैं, पंद्रह आ रहे हैं, बीस आ रहे हैं, जितने भी आ रहे हैं, ठीक है, तो आपको उस पर वर्क करना है, ठीक है। यानी कि जिन चीज़ों पे आपको लग रहा है मेरे को नहीं आती है, उन पर आपने काम करना है, क्योंकि एक आपकी जो सेल्फ स्टडी होगी ना, वो ही आपकी सिलेक्शन डिसाइड करेगी, ठीक है। एक यूट्यूबर आपकी स्टडी, एक यूट्यूबर जो होता है ये आपकी सिलेक्शन नहीं करवा सकता। हम भी आपकी सिलेक्शन नहीं कराते हैं जब तक आप जब तक आप मेरा चैनल नहीं ओपन करोगे तो कैसे सिलेक्शन होगी। ये आपसे खुद मेहनत है। मैं थोड़ी आपके घर पे आऊँगा कि आप जाके मेरा चैनल ओपन करो, जो मैंने आज वीडियो अपलोड करी उसको देखो, नहीं, मैं सिर्फ आपको यहाँ पे एक गाइडलाइंस दे सकता हूँ, ठीक है। सेल्फ स्टडी एक बेस्ट रोल है, ठीक है, सीधी सी बात। यूट्यूब पे अगर आप एक वीडियो सर्च कर रहे हो नाम से तो हज़ारों वीडियो आपके सामने होंगी, याद रखना इतनी सी मेरी बात। बाकी आपने क्या करना है, बाकी जीके आप करो, आप टाइम टेबल देखो। अब अगर आप नहीं लग रहा आपको, आपको लगता है कि मेरे डेली हर सब्जेक्ट पढ़ना है, देखिए सुबह दस बजे पढ़ो, दस से लेके बारह बजे तक। इसमें आपको क्या करना है, आप इसमें दो सब्जेक्ट पढ़ो, कोई भी दो जिसके दस मार्क्स हैं, ठीक है, जिसके दस मार्क्स हैं। चलिए मैं यहाँ पे बताता हूँ, टाइम टेबल बताता हूँ एफ ए वालों के लिए, अगर जिसको अच्छा लगेगा वो फॉलो कर सकता है। एफ ए वालों के लिए टाइम मैं पूरा दिन में छः से सात सब्जेक्ट आपको पढ़ने के लिए बोल सकता हूँ। सुबह दस बजे से लेके बारह बजे तक आपको दो सब्जेक्ट पढ़ने हैं, यानी कि एक एक घंटे में आपको एक एक सब्जेक्ट पढ़ना है। अगर आपने अगर पहले के नहीं पढ़े हैं तो ये आपके लिए, आप इसमें अभी भी कवर कर सकते हो, ठीक है, लेक्चर दे के कहीं से। अगर आपने पढ़ ली है रिवाइज़ कर सकते हो, रिवाइज़ के लिए बेस्ट टाइम है दस से बारह बजे तक, यानी कि दो घंटों में आपके दो सब्जेक्ट पढ़नी है, वो भी कौन से, अकाउंटेंसी और जीके बिल्कुल नहीं पढ़ना है। इसमें आपने पढ़नी है अपने दस मार्क्स वाले दो सब्जेक्ट आपको यहाँ पे पढ़ने हैं। उसके बाद जो बारह बजे से लेके टाइम होगा आपका, बारह बजे से लेके वन पॉइंट थर्टी पर तक, ठीक है, यानी कि जो डेढ़ घंटा होगा, इसमें आप पढ़ो अपनी अकाउंटेंसी पढ़ो, ठीक है, अकाउंटेंसी पढ़ो इस टाइम में। और जो आपका दो बजे से लेके चार बजे का टाइम होगा उसमें आप पढ़ो जीके, कौन कौन सी, इंडिया की, और जे एंड के की, क्योंकि आपको ये दो टॉपिक है फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट वालों को, ठीक है। दो बजे ये हो गया आपका टाइम चार बजे तक। जो बच्चा पाँच बजे तक पढ़ सकता है, अगर आप चार से लेके पाँच तक भी पढ़ते हो, इसमें भी आप एक सब्जेक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। दस मार्क्स वाला आप यहाँ पे भी एक ऐड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद रात को कितने बजे, रात को अगर आप आठ बजे भी बैठते हो पढ़ने के लिए, आठ टू जितनी भी किसी की कैपेसिटी दस बजे तक होती है, किसी की ग्यारह बजे तक होती है, अगर मैं रखता हूँ दस बजे तक, ठीक है, क्योंकि दस बजे तक पढ़ो, दो घंटे अगर आप पढ़ते हो तब भी आप दस मार्क्स वाले दो सब्जेक्ट यहाँ पे भी कैरी कर सकते हो, टू सब्जेक्ट टेन मार्क्स। कितने सब्जेक्ट हुए सर? दो सब्जेक्ट यहाँ पे हो गए, एक यहाँ पे हो गया दो, तीन, चार यहाँ पे हो गए और दो छः यहाँ पे हो गए सर। दो सर रहते हैं, दो आप एडजस्ट अल्टरनेट रख दो इन दिनों में, ठीक है, जिसको आपको लगता है कि नहीं है तो इनके लिए भी आपको टाइम निकालना पड़ेगा। सो गाइस इस तरह से आप अपने जो टाइम को फॉलो कर सकते हो। देखिए अकाउंटेंसी और जीके को कभी भूल के अल्टरनेट मत रखना, इनको डेली बेसिस पे रखो, क्योंकि ये आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स डिसाइड करेंगे, यानी कि सिक्सटी मार्क्स आपके यही डिसाइड कर देंगे आपके, ठीक है। ये थी एक स्ट्रैटेजी फाइनेंस कॉन्टेस्टेंट वालों के लिए। अब मैं आपको बताऊं कि जो आपकी जीके है, जीके है वो इस बार आपको डिवाइड करके दी है, एक तो इंडिया की और एक तो आपकी जे एंड के की। देखिए गाइस, जो आपको लोग बोल रहे हैं कि करंट अफेयर के क्वेश्चन आपको दस आएंगे, वो बिल्कुल आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। करंट अफेयर के क्वेश्चन इतने नहीं आते। आप पिछला पुराना पेपर खोल लो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का, उसमें भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार क्वेश्चन आपको करंट अफेयर के देखने को मिलेंगे, ज़्यादा नहीं मिलेंगे, तीन से चार। वो भी आपको अगर आपने पढ़े होंगे वो भी थोड़े बहुत इंटरनेशनल लेवल के हो सकते हैं, नेशनल लेवल के हो सकते हैं, इस तरह से हुए। अब यहाँ तक मुझे लगता है कि विद करंट अफेयर के साथ अगर मैं बात करूँ, अगर विद करंट अफेयर के साथ अगर बात करूँ तो मुझे नहीं लगता कि इस बार जे एंड के के करंट अफेयर पूछे जाएंगे, बड़ी मुश्किल है, क्योंकि आप एग्ज़ाम में देख रहे हो अभी भी। अगर मैं बात करूँ तो इंडिया की जीके यहाँ तक लगता है ये ट्वेंटी मार्क्स कैरी करेगी और ये टेन मार्क्स ज़रूर कैरी कर सकती है। ऐसा भी हो सकता है अगर इस शिफ्ट को ईजी बनाया जाए तो ये, ये बाजी वाइस वर्सा भी हो सकता है, ये ट्वेंटी इधर जा सकता है, ये टेन इधर भी जा सकता है। पर मैं आपको बता दूं ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इंडिया में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो फिजिकल पॉलिटिकल डिवीज़न है, जिसमें से तीन से चार क्वेश्चन बन सकते हैं। जो आपका ना फ्रीडम स्ट्रगल, याद रखना दो से तीन क्वेश्चन कहीं नहीं छोड़ेगा ये। डेमोग्राफी वो एक दो क्वेश्चन, रिवर्स वाला एक दो क्वेश्चन, बाकी ये इस तरह के क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन आपके इन्वायरमेंट इकोलॉजी से भी तीन से चार क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर के आप रख सकते हो तीन से चार क्वेश्चन, इससे ज़्यादा नहीं होंगे, ठीक है। जे एंड के के तो दस इतने क्वेश्चन हो सकते हैं, बस यही था। बाकी आप देख सकते हो इकोनॉमिक्स लेंथ ही है, बाकी लेंथ ही है, बट शायद इस बार ईजी हो। अकाउंटेंसी आप देख रहे हो, अकाउंटेंसी के इस बार आप देख सकते हो कि आई थिंक इसके फिफ्टीन नाइनटीन लेक्चर हैं, सॉरी नाइनटीन टॉपिक हैं, तो नाइनटीन में से थर्टी को बना लो किस तरह से होगा। जो पिछली बार तीन मार्क्स के टॉपिक आया था वो इस बार से एक या दो मार्क्स का होगा। देखिए आप इतना कह सकते हो जो पिछली बार आपका तीस मार्क्स का था वो अब आएगा बीस का, और बाकी वाले हो सकता है दस मार्क्स के पूछे जाए जो न्यूली एडेड टॉपिक्स हैं, यानी कि हर एक टॉपिक जो होगा वो दो मार्क्स ज़रूर कैरी कर सकते हैं, ठीक है। तो स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, अच्छे से प्रिपरेशन करो गाइस, बाकी भगवान पे छोड़ दो, ठीक है। अपने से नहीं करोगे तो भगवान भी आपकी बिल्कुल भी हेल्प नहीं करेंगे। लास्ट टाइम यही टाइम होता है स्ट्रेटजी चेंज करने का, ठीक है। अब रिवीजन जितने अच्छे से अच्छे सात से छः से सात घंटे तो हो जाएगा, ठीक है। करंट अफेयर आप कहाँ से पढ़ने हैं कहाँ से नहीं पढ़ने हैं ये आप पे डिपेंड है, जहाँ से आपको अच्छा लगता है। बस एक बार रीड आउट करो करंट अफेयर को, अब इतना नहीं है इसको रटो या ऐसे हुआ वैसे हुआ, बस दिमाग में एक बार कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं फिक्स हो जाती हैं ना तो फिर वो निकल नहीं हैं, ठीक है। एग्ज़ाम में यही चीज़, यहाँ अभी नहीं पढ़ने करंट अफेयर मत पढ़ो, बीस के बाद पढ़ो, पंद्रह के बाद पढ़ो, जिसमें आप एक साल के करंट अफेयर पूरे रिवाइज कर सको, ठीक है। ये डिपेंड है। तो रखता है इस वीडियो को। हाँ, अब रहते हैं जो मेरे जूनियर असिस्टेंट के स्टूडेंट हैं, बहुत सारे बच्चों ने हमारे ग्रुप पे हैं, जिन बच्चों ने टाइपिंग टेस्ट पास किया है, मैं आपको बता दूं पटवारी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। जूनियर असिस्टेंट में इतना मैं आपको बता दूं, इतना आपका अब देख रहे हो ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी टू तक एग्ज़ाम होगा, यानी कि सीबीटी होगा इनका, सीबीटी होगा ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी टू तक। ये ऐसा क्यों हो रहा है कि सर ये दो दिन में, एक तीन दिन में मतलब सीबीटी कैसे हो रहा है, यानी कि बच्चों इसमें आप देख रहे हो कि तीन दिन में सर पंद्रह सौ वैकेंसी का कैसे रिटर्न कंडक्ट होगा। दोस्तों बच्चे कम हैं, क्या है, बच्चे कम हैं। बच्चे क्यों कम है सर? क्योंकि आपको पता है एक फेज़ तो पहले का फेज़ कर चुके हैं जो टाइपिंग था, और इसमें कम है। तो आप इसमें देख सकते हो कि कट ऑफ इसका कितना रह सकता है, ये खुद आप अपने आईडी से सोच सकते हो कि बच्चे कितने कम होंगे इसमें, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कंपटीशन आपका ज़्यादा नहीं है, बड़ा कम है competition in comparison to F A. जो बच्चा, मैं आपको बता दूं, जो बच्चा जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट पास कर गया है ना, तो वो बस उसको थोड़ी सी अभी बीस दिन लगा ले अच्छे से, जितने भी दिन रहे हैं अच्छे से दिन लगा लो। एक तो आपकी इंग्लिश है, हो जाएगी, अच्छे से पढ़ो, सुबह पढ़ो। अब इनके लिए भी टाइम टेबल बना लेते हैं, सुबह दो घंटे पढ़ो, दस से लेके बारह बजे तक आप पढ़ो इंग्लिश, प्रैक्टिस करो अच्छे से, बुक ले लो अपनी अगर आपके पास है, क्या नाम था उसका, आ, मेरे पास पड़ी हुई है एस पी बख्शी की, बहुत अच्छी बुक है, सारा सिलेबस मिलेगा, बीस मार्क्स आपके बन सकते हैं। बारह बजे से लेके दो बजे तक आप रखो इंडिया जीके, इंडिया की जीके जो, ठीक है, इंडिया की जीके। और मैं बताता हूँ, रुको रुको, दो बजे तक हो गया सर, तीन बजे स्टार्ट करते हैं, तीन बजे से लेके पाँच बजे तक पढ़ो आप कंप्यूटर, ठीक है, अच्छे से पढ़ो डिटेल। रात को आठ बजे से लेके दस बजे तक पढ़ना है आपने रीजनिंग और मैथ। सो गाइस ये दो चीज़ें हैं ना, इसमें आप ट्वेंटी स्कोर ज़रूर कैरी करना, अच्छे से पढ़ लो इसको, क्योंकि इसमें से ट्वेंटी ट्वेंटी लेने ही लेने हैं, ठीक है। ये टाइम टेबल है जूनियर असिस्टेंट का, जो बच्चा इस टाइम टेबल को फॉलो कर लेगा मैं आपको बोलूँगा सिलेक्शन ज़रूर ले लेगा। दो घंटे, दो घंटे, दो घंटे, दो घंटे, डेली के आठ घंटे। सारे सब्जेक्ट टच हो रहे हैं जी, बिल्कुल हो रहे हैं। एमसीक्यूज जितने लगा सकते हो लगाओ। इसको, इसको, इसको क्या चाहिए? प्रैक्टिस। इसको क्या चाहिए? रिवीजन और नया कंसेप्ट सीखना है। इसको क्या चाहिए सर? इसको चाहिए आपका रिवीजन, इसके लिए प्रैक्टिस, दो रिवीजन दो प्रैक्टिस। बहुत अच्छा चांस मिला है मेरे जो भाई हैं ना जूनियर असिस्टेंट के, बहुत अच्छा चांस है। जो आपका टाइपिंग टेस्ट पास हुआ है, आपको रिटर्न के लिए टाइम मिल रहा है। दस से बहुत कम टाइम दिया है, मुझे पता है उन्होंने। तीन दिन इनका सोचो, तीस वैकेंसीज आ रही हैं असिस्टेंट कंपाइलर की, और बाईस दिन एग्जाम चल रहा है, बीस बाईस दिन, खुद सोच लो। बाकी इनका जो भी बच्चा फाइन इनका है जूनियर असिस्टेंट का, वो एग्ज़ाम पे पहले इसी पे फोकस दो। अब ये मत सोचना मैंने एफ ए का भी लिया, मैं एफ ए का पढ़ लेता हूँ। देखिए ये आपके लिए गोल्डन चांस है जूनियर असिस्टेंट का। खुद सोचो तीन दिन एग्जाम होने जा रहा है, कितना बच्चा ये पेयर होगा, ठीक है। सभी ने पढ़ा है, ऐसी बात नहीं है, सभी बच्चों ने पढ़ा है, सभी रिटर्न की एग्जाम की तैयारी करें, बट कुछ अलग से ऐसा करके जाओ जो आप क्रैक कर सको। इसमें दो लाख बच्चा पेयर हुआ, इसमें एक लाख भी नहीं है। अरे सिक्सटी नाइन थाउजेंड बच्चे हैं जो जिनका एग्ज़ाम बाईस दिन में होने जा रहा है, तो खुद खुद सोचो तीन दिन में कितने बच्चे एग्ज़ाम देने जा रहे हैं इसका जूनियर असिस्टेंट का, वो भी सी बी टी। सिक्सटी नाइन की मतलब यानी कि सिक्सटी नाइन बच्चा पेयर जिनको एडमिट कार्ड इशू किए है इन्होंने। बाकी आप खुद सोच लो कितना पेयर होगा। अभी तक मेरे ख्याल में पंद्रह बीस तीस तीस तक हो गया होगा इन्होंने बच्चों ने एग्ज़ाम ले दिया होगा। सो गाइस रखते हैं इस वीडियो को, लेंथी हो जाएगी, तब तक के लिए bye bye and take care. Strategy जिसको अच्छी लगी है जूनियर असिस्टेंट की और फाइनेंस की, फॉलो कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी।